नमस्कार स्वागत आपका विकी नूज में आपके साथ मैं हूँ दोईबंद सिंग। यूपी पुलिस चाहे जितना भी अपराधियों पर शिकंजा कसते लेकिन अपराधी लगातार चिनोती दे रहे हैं। अपराधी नेताओं को भी नहीं छोड़ रहे हैं। आपने फिल्मों में देखा होगा कि बदमाश भायक पर वैट कर नेताओं को गोली मार देते हैं। लेकिन आज ऐसा ही हुआ है मेरट में। जहां पदिन दाड़े बायक सवार बदमाशों ने पार्शत जुवेद अंसारी की गोली मार कर हत्या कर दी जिसके बाद कोहरा मच गया। आपको बता दें जुवेद अंसारी पेशे से प्रोपरेटी डीलर हैं जो AIM-IM से जोड़े थे। तावर तोड़ गोलीों से बदमा के लिए बेश दिया है और मामले की जांच की जा रही है। AIM-IM के पार्शत जुवेद अंसारी संतुष और स्पीटल के पास रहते हैं। आपको बता दें जुवेद अंसारी कार से जा रहे थे। तबी पहले से ताक लगाए बैटे बायक सवार बदमाशों ने पार्शत प अमरे खंगाल रही है जिसके बाद आरोपियों की तलाश में नाके बंदे भी करा दी गई है। लेकिन अभी तक पुलिस को ना तो हत्या की वज़ा पता चली है और ना ही अत्यारों का कोई सुराग लग सका है। SP City बिनीत बटनागन न बताया कि जोवेर के पास से देरादू निस्तेत प्रोपर्टी के कुछ कागजात मिले हैं। माना जा रहा है कि प्रोपर्टी बिवाद में ही जोवेर की हत्या की गई है। जोवेर के परीजनों की माने तो उनकी कोई रंजिस नहीं थी। इस पूरे इनके मुपट आता बंदा वाता यह बता आगया। तो सुना आपने वे कह रहे हैं कि मिर्टक का कोई दुर्श्मन नहीं ता लेकिन बेना दुर्श्मनी के हत्या कैसे हो सकती यह अपने अपने बड़ा सवाल है। चलिए अब आपको सुनाते हैं इस पूरे मामले पार SSP प तो सुना आपने SSP साव कह रहे हैं कि बदमाशों की तलास की जा रही है। अब SSP सवाल यह कड़ा होता है क्या कि कव तक पुलिस बदमाशों को पकड़ पाती है। इसी सवाल के साथ मुझे दीजिए जाज़त आप देखते रहे हैं वी के नीच नमस्कार।